Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ लौकी आलू की सब्जी। फ्रेंड्स, बच्चे लौकी खाने में बहुत आनाकानी करते हैं, पर जब आप इस तरह से लौकी आलू की सब्जी बनाएंगे तो बच्चे भी बहुत प्रेम से खाएंगे और बिल्कुल भी आनाकानी नहीं करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। तो ये आधा किलो लौकी है, इसे मैंने स्क्रैप करके इस तरह से कट कर लिया है। और ये मेरे पास एक मीडियम साइज़ का आलू, इसे भी कट कर लिया है और टमाटर को भी काट कर ले लिया है। और ये प्याज है, एक प्याज है, इसे भी मैंने लंबी काट ली है। और ये आठ से दस लहसुन की कलियाँ और ये हरी मिर्च है, एक चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और ये कुछ मसाले हैं, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच सब्जी मसाला, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। और हमें ऑयल चाहिए सब्जी बनाने के लिए। तो अब हम कुकर चढ़ाएंगे, कुकर में डाल देंगे अपना ऑयल। ये करीब दो चम्मच पूरा भर के ऑयल है। अब इसमें हम डालेंगे हींग और जीरा। अब इसे हम क्रैकल होने तक पकाएंगे। और जैसे ही हींग और जीरा हमारा पक जाए, थोड़ा सा कलर आ जाए, तो हम इसमें डाल देंगे लहसुन और लहसुन को भी और मिर्ची भी डाल देंगे और इन्हें भी हम सौटे करेंगे अच्छे से। हल्का हल्का हम इसे पका लेंगे, बहुत ज़्यादा कलर चेंज होने तक नहीं पकाएंगे। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज जो हमने काट कर रखी थी। तो प्याज को डालकर भी हम प्याज को भी पका लेंगे और फ्लेम को हम बहुत हाई नहीं रखेंगे, मीडियम पे ही रखेंगे। अब जब तक हमारी प्याज पक रही है तब तक हम अपने मसालों को रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए, जो सारे मसाले मैंने लिए थे इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है, अगर आप चाहें तो लाल मिर्ची का पाउडर भी ले सकते हैं। तो ये देखिए, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी डालकर हम इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से सारे मसालों को मिक्स करके अच्छे से इसका घोल रेडी कर लिया है। तो अब हमारी इधर प्याज भी पक चुकी है। ये देखिए, प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो अब हमने जो मसाले तैयार किए थे घोल कर, इसे हम इसमें डाल देंगे और इसे डालकर हम अच्छे से पकाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा अच्छे से पक रहा है। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे पानी ताकि मसाला हमारा और अच्छे से भुन जाए। और ये सारा प्रोसीजर हम धीमी आंच पर ही करेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। फ्रेंड्स, खाना तो सभी को बनाना आता है, लेकिन छोटी-छोटी सी जो बारीकियां होती हैं अगर हम उसे ध्यान रखेंगे तो हमारे खाने में बहुत अच्छा स्वाद आएगा। तो ये देखिए, मसाला हमारा पक चुका था। तो अब इसमें हमने डाल दिए हैं अपने जो कटे हुए टमाटर थे। टमाटरों को डालकर हम अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए, टमाटर जल्दी से गल जाए इसके लिए हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक हमने इसमें मिला दिया है। नमक डालकर हम इसे फिर से चलाएंगे। और ये देखिए, फ्रेंड्स, इसमें हम ऊपर से लगा देंगे ढक्कन ताकि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाएं। तो ये दो तीन मिनट के लिए मैं इसमें ढक्कन लगाऊंगी। अंदर से हम सीटी वाला नहीं लगाएंगे, सिर्फ ऊपर से ही रखेंगे ताकि हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएं। तो ये देखिए दो तीन मिनट के बाद टमाटर और मसाले ने साइड से तेल भी छोड़ दिया है और अच्छे से गल चुके हैं। तो इन्हें हम फिर से थोड़ा सा चम्मच से और चलाएंगे दबाते हुए, ताकि जो भी कसर है वो सारी दबाने से टमाटर हमारे अच्छे से और गल जाएं। अब इसमें हम डाल देंगे अपने जो आलू हैं हमने काट के रखे थे, ये आलू डालकर हम इसे चलाएंगे। टमाटर और मसालों के साथ में थोड़ा सा आलू को हम दो तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए और बहुत अच्छे से ये पक जाएगा। तो ये देखिए इसे हम अच्छे से चलाते हुए इसी तरह से भून लेंगे थोड़ा सा। तो अब दो तीन मिनट हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे लौकी और ये सारी लौकी इस तरह से डालने के बाद में हम लौकी को भी अच्छे से इसमें पहले चला लेंगे। अब इसमें हमें हड़बड़ी नहीं करना है कि हम पानी डाल दें, हम अच्छे से पहले सब्जियों को भून लें, इसके बाद ही पानी डालेंगे, तभी हमारी सब्जी में टेस्ट आता है। तो ये देखिए लौकी डालने के बाद में इसे हम अच्छे से दो तीन मिनट के लिए सारे मसालों के साथ में मिक्स करेंगे। इसे इसी तरह से हम चलाते हुए भूनेंगे। अब सब्जी हमारी अच्छे से भुन चुकी है। तो इसमें हमने लास्ट में डाल दिया है थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर। इससे सब्जी बहुत अच्छी बनती है और इसका फ्लेवर बहुत खिलकर आता है। और जीरा और लौकी का तो पुराना रिश्ता है, क्योंकि जीरा हमेशा लौकी के साथ में छौंका जाता है और अच्छा भी लगता है। तो ये देखिए मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है और अगर आपको सब्ज़ी थोड़ी सी पतली चाहिए तो आप दो कप पानी भी डाल सकते हैं, क्योंकि लौकी का भी पानी छूटेगा और मुझे इतना ही पानी चाहिए तो मैंने एक कप पानी इसे डाल दिया है। और इसे हम चला लेंगे और इसका हम ढक्कन लगा देंगे। तो दो सीटी आने तक इसे हम पकाएंगे और इसके बाद गैस को बंद कर देंगे। और जब अपने आप प्रेशर इसका निकल जाएगा तब हम इसे खोलेंगे। तो ये देखिए दो सीटी आ चुकी है, तो मैंने प्रेशर भी निकल चुका है अपने आप से। अब ढक्कन हटाया है तो ये देखिए सब्ज़ी हमारी बहुत अच्छी पककर तैयार हो गई है। और जितना हमें इसकी थिकनेस चाहिए थी ये उतना ही है। ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितनी अच्छी सब्ज़ी दिख रही है और खाने में भी यकीन मानिए उतनी ही अच्छी लगती है। इसे मेरे बच्चे बहुत ही मन से खाते हैं। तो चलिए इसे कर लेते हैं सर्व। तो ये लीजिए चपाती के साथ में मैंने इसे सर्व किया है। आप भी इसे बनाएं और खाएं, मुझे बताएं कैसी बनी है। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।